हेलो फ्रेंड्स, मैं आप में से काफ़ी सारे लोगों के कमेंट रेगुलरली पढ़ता हूँ। आपको कमेंट ज़रूर से करना है, ठीक है। आप जब कमेंट करोगे तभी मुझे पता चलेगा कि आपकी नेक्स्ट एग्जाम कौन सी है और आप किस एग्जाम के लिए शॉर्ट लिस्टेड किए गए हो, आपका सेकंड टायर है, थर्ड टायर है, आपका skill test होने जा रहा है, वो सारी डिटेल जो है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है, ठीक है। जब आप कमेंट करोगे तभी तो मैं प्रॉपरली उसका रिप्लाई दे पाऊंगा वीडियो के थ्रू या फिर कमेंट बॉक्स के थ्रू। तो यहाँ पे अनिल कुमार जी ने कमेंट किया है, sir I was shortlisted for the skill test, I applied for junior personal assistant, what should I learn and is stenography should be learn for junior personal assistant, kindly reply. तो इसका आंसर है यस, ठीक है। जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे इनका skill test होने जा रहा है स्टेनोग्राफी के लिए, ठीक है। तो इसके बारे में डिटेल में हम लोग बात करेंगे, बट उससे पहले एक छोटा सा मैसेज। अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो तो आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यहाँ से हम लोग हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं इसरो के वेबसाइट पे और यहाँ पे केंद्रीयकृत भर्ती यानी सेंट्रलाइज रिक्रूटमेंट में इन्होंने जो है अप्लाई किए थे for the post of junior personal assistant. यहाँ पे आप देख पाओगे recruitment of junior personal assistant stenography. तो यहाँ पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा result of the written test held on 12th of August 2018 को जो है इनका एग्जाम हुआ था। और यहाँ पे जैसे कि आप देख पाओगे अहमदाबाद, बेंगलुरु, दिल्ली, हैदराबाद, श्रीहरिकोटा एंड तिरुवनंतपुरम के लिए जो है ये एडवर्टाइजमेंट निकली हुई थी for the post of junior office assistant. तो इसका रिजल्ट भी ऑलरेडी अनाउंस्ड हो चुका है। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट फेज आपका क्या होने वाला है। तो यहाँ पे जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड किए गए हैं skill test के लिए, इनके नाम, रोल नंबर सब दिए गए हैं और यहाँ पे रिमार्क्स दिया गया है shortlisted for skill test, ठीक है। तो सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किए गए, काफ़ी सारे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स है। तो यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे मिनिमम आपको कितना स्पीड रखना होगा। तो यहाँ पे 80 वर्ड पर मिनट का आपका स्पीड होना चाहिए इंग्लिश स्टेनोग्राफी में। काफ़ी सारे कैंडिडेट का स्टेनोग्राफी नहीं होता है और वो भी अप्लाई कर देते हैं इन सब पोस्ट के लिए, जबकि उनको स्टेनोग्राफी आता नहीं है, ठीक है। तो उन कैंडिडेट्स के लिए मेरा मैसेज ये है कि जल्द से जल्द आप लोग जो है क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए स्टेनोग्राफी की, क्योंकि आपको काफ़ी सारा टाइम यहाँ पे दिया जा रहा है। मई या फिर जून में आपका एग्जाम होने वाला है। हम लोग मान के चलते हैं कि मई से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, अभी फरवरी चालू हो जाएगा, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, ठीक है। तो आपको तकरीबन तकरीबन 3 से 4 महीना यहाँ पे मिल जाता है। तो 2 से 3 महीने में आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी स्टेनोग्राफी की, ठीक है। तो इंग्लिश स्टेनोग्राफी की आपको क्लास ज्वाइन कर लेना है। आपके नज़दीकी जो एरिया में जो है स्टेनोग्राफी कोई पढ़ाता होगा तो वहाँ पे आपको ज्वाइन कर लेना है क्लासेस, और आपको आपका 100% देना है, क्योंकि स्टेनोग्राफी के skill test में काफ़ी सारे कैंडिडेट्स डिसक्वालीफाई हो जाते हैं, ठीक है। रीज़न सिर्फ इसका यही है कि उनको स्टेनोग्राफी आती नहीं है। विदाउट स्टेनोग्राफी का कोर्स किए हुए वो कैंडिडेट जो है अप्लाई कर देते हैं, बट बाद में जो है वो कोई कोर्स ज्वाइन करते हैं और उनकी स्पीड जो है उतनी नहीं आती है जितनी मांगी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे मिनिमम आपको 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश स्टेनोग्राफी में, क्योंकि आपको काफ़ी सारा समय यहाँ पे दिया जाता है। मई या फिर जून में आपका एग्जाम होने जा रहा है, आपको तकरीबन 3 से 4 महीना मिल जाता है आज से, ठीक है। यानी हम लोग अगर बात करेंगे आज की, तो डेट अगर बात करेंगे तो 29 ऑफ जनवरी है। मान लेते हैं आप ये वीडियो जो है फरवरी मंथ में देख रहे हो, तब भी आपको जो है 3 महीना यहाँ पे मिल जाता है। तो आपका जो एग्जाम है मई या फिर जून में होगा 2019 में। यहाँ पे जो वेन्यू और डेट है वो आपको जो है कैंडिडेट्स को मेल के थ्रू और स्पीड पोस्ट के थ्रू आपको जो है इंटीमेट कराया जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे ऑफिशियल जो इसका रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है, इसकी भी मैंने स्टडी कर लिया हो ऑलरेडी, ये सारा चीज़ें मैंने पढ़ लिया हो। अगर यहाँ पे हम लोग बात करेंगे आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस की, तो आपको ऑब्जेक्टिव प्लस इसका जो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन हुआ था तो वो क्वालिफाई करने के लिए आपको यहाँ पे मिनिमम 50% नंबर यहाँ पे लेके आना था। तो जितने भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स है सभी ने यहाँ पे 50% प्लस अबाउ नंबर्स यहाँ पे लिए होंगे, ठीक है। 50% अंक प्राप्त करके कौशल परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों को गुणता के क्रम में अधिसूचित रिक्तियों की संख्या के आधार पर नाम की सूची तैयार की जाएगी, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 50% अंक प्राप्त आपने ऑलरेडी कर चुके हो। तो जितने भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स के आप नाम यहाँ पे देख पाओगे। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे रिजल्ट की, तो यहाँ पे जो आप देख पाओगे तो ये जो रिजल्ट है ये रोल नंबर वाइज आप कह सकते हो, इसे कोई रोल नंबर वाइज यहाँ पे रिजल्ट लगाया गया है, ठीक है। तो जितना भी मैंने अभी तक के स्टडी किया है रोल नंबर वाइज आपको जो है ये देखने को मिलेगा। कोई भी यहाँ पे मेरिट लिस्ट या फिर रैंक वाइज रिजल्ट नहीं लगाया गया है। ये जो रिजल्ट लगाया गया है वो है आपका रोल नंबर वाइज, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। अगर बाय चांस आपका कमेंट मिस हो जाता है, मैं पढ़ नहीं पाता हूँ, तो आपको करना क्या होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी हमारे Facebook page की, ठीक है। तो Facebook page पे जो है आप यहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको कहीं पे कॉलम दिख जाएगा मैसेज का, तो आपको Facebook page पर भी हमको फॉलो करना है, ठीक है। Facebook page को हमारे लाइक कर दीजिए। swapnil current affairs अगर आप सर्च करोगे फेसबुक पर तो हमारा पेज आपको दिख जाएगा। सिंपली आपको इसको लाइक कर देना है। आपका जो भी डाउट होगा, जो भी आपकी क्यूरी होगी, तो आपको जो है सिंपली यहाँ पे मैसेज कर देना है, ठीक है। मैसेज का रिप्लाई भले ही आपको मान लेते हैं 6 घंटा, 7 घंटा, 8 घंटे बाद मिले, बट आपको मैसेज का रिप्लाई जरूर मिलेगा। कुछ भी आपको डाउट होगा तब भी आपको जो है मैसेज करना है। अगर आपको कोई प्रीवियस पेपर सेट चाहिए, जो भी कोई आपको हेल्प चाहिए, तो आपको सिंपली यहाँ पे मैसेज कर देना है। अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे प्रीवियस पेपर सेट है, ये recruitment entrance test for the post of junior personal assistant stenographer assistant 2016 में ये एग्जाम हुआ था। अगर आपको इस तरीके के अगर पेपर सेट भी चाहिए तो आपको जो है कमेंट करना होगा या फिर फेसबुक पर आपको जो है पर्सनली मैसेज करना होगा, ठीक है।
तो मेरे से जितना हो सकता है मैं आपकी हेल्प करूंगा previous paper set, model paper set या फिर स्टडी मटेरियल से रिलेटेड। करना बस आपको इतना होगा, चैनल को आपको जरूर से सब्सक्राइब कर देना है ताकि इसी तरीके के वीडियो जो है आपको रेगुलरली मिलते रहे। तो ये था गाइस एक वीडियो आपको ये बताने के लिए कि आने वाले समय में जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए स्टेनोग्राफी का टेस्ट होने जा रहा है। इसरो पहले ही मेंशन कर देता है आपका जो है रिटन एग्जाम कब होने वाला है, रिजल्ट कब अनाउंस होने वाला है और रिजल्ट के कितने दिनों बाद या कितने महीनों बाद जो है आपका skill test कंडक्ट कराया जाएगा। वो सारी डिटेल इसरो सबसे पहले ही यहाँ पे अनाउंस कर देता है। तो जैसा कि हमारी बात हो चुकी है, यहाँ पे आपका skill test कराया जाएगा मई या फिर जून में। हम लोग मान के चलते हैं कि मई में ही आपका एग्जाम होने जा रहा है skill test का। आपको यहाँ पे आपका 100% देना है क्योंकि काफ़ी सारे लोग यहाँ पे डिसक्वालीफाई हो जाते हैं स्टेनोग्राफी के skill test में। तो अगर अभी भी आपको स्टेनोग्राफी के बारे में उतना नॉलेज नहीं है तो जल्द से जल्द आप क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए। डेली 3 से 4 घंटा अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आपकी स्पीड जो है आने वाले 2 से 2.5 महीने में आपकी स्पीड जो है 80 वर्ड पर मिनट से भी ऊपर चली जाएगी। बस आपको फोकस्ड रहना है, डेडिकेट रहना है। अभी आप जो है रिटन एग्जामिनेशन, डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन जो है वो क्वालिफाई कर चुके हैं। अब ये लास्ट स्टेप है आपका। अगर आप ये skill test अगर क्वालिफाई कर जाते हो तो आपके चांसेस जो है जॉब लगने के वो यहाँ पे 99% जो है वो बढ़ जाएंगे। तो यही था गाइस एक छोटा सा वीडियो आपको अपडेट देने के लिए। इसके रिगार्डिंग अगर आपके और कुछ डाउट्स होंगे तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है और हमारे Facebook page को और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर देना है। Thank you very much guys.